नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों, अभी जो एग्जाम हो रहे हैं उसमें हिस्ट्री के क्वेश्चंस बहुत पूछे जा रहे हैं और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर हिस्ट्री के टॉपिक से हर एग्जाम में 40 नंबर के जीके में अगर देखा जाए तो कम से कम 5 से 7 क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। इस वीडियो में टॉप इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के 100 क्वेश्चंस हैं और ये one liner फॉर्मेट में हैं। One liner फॉर्मेट में आपके लिए रिवीजन करने में बहुत कम समय लगेगा। अगर क्वेश्चन आपसे बनते हैं तो आपका जल्दी से रिवाइज हो जाएगा। अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो कम समय में आप सारे क्वेश्चंस को नोट्स कर सकते हैं। तो इस वीडियो को देखिए, चेक करिए क्या ये Itihas ke questions आपसे याद हैं, अगर नहीं है तो याद कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा जिससे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको। और प्लीज़ दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा व्हाट्सअप या जिस भी ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं स्टडी ग्रुप में। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। वैदिक काल में पणी नाम से जाने गए समुदाय का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो वैदिक काल में पणी नाम से जाने गए समुदाय का मुख्य व्यवसाय व्यापार हुआ करता था। ऋग्वेद में पुत्री के लिए प्रयुक्त शब्द दुहिता का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो ऋग्वेद में पुत्री के लिए प्रयुक्त शब्द दुहिता का शाब्दिक अर्थ होता है गाय का दोहन करने वाली। संगम युग में तमिलों का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन था? तो मुरुगन संगम युग में तमिलों का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता थे। मोहम्मद बिन तुगलक को किस धातु के सांकेतिक सिक्कों का प्रचलन किया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने किस धातु के सांकेतिक सिक्कों का प्रचलन किया था? तो कांस्य धातु के सांकेतिक सिक्कों का प्रचलन किया था। गुजरात को जीतकर किसने उसे दिल्ली सल्तनत में शामिल किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात को जीतकर उसे दिल्ली सल्तनत में शामिल किया था। अमीर खुसरो को किस गायन शैली का जन्मदाता माना जाता है? तो अमीर खुसरो कव्वाली शैली के जन्मदाता माने जाते हैं। कबीर की मृत्यु के पश्चात उनकी समाधि कहां पर बनाई गई? तो कबीर की मृत्यु के पश्चात उनकी समाधि मगहर में बनाई गई थी। अकबरनामा के प्रख्यात लेखक अबुल फजल की हत्या किसने की थी? तो अकबरनामा के प्रख्यात लेखक अबुल फजल की हत्या वीर सिंह बुंदेला ने की थी। बागी शहजादे खुसरो को आश्रय देने के लिए जहांगीर ने किस सिख गुरु को मृत्युदंड दे दिया था? तो बागी शहजादे खुसरो को आश्रय देने से जहांगीर ने अर्जुन देव को मृत्युदंड दे दिया था। पांड्यों का उल्लेख सर्वप्रथम किस विदेशी यात्री ने किया था? तो मार्को पोलो ने पांड्यों का उल्लेख सबसे पहले किया था। व्यास नदी का प्राचीन नाम क्या था? तो विपासा व्यास नदी का प्राचीन नाम था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व वत्स महाजनपद की राजधानी कहां पर थी? तो छठी ईसा पूर्व छठी शताब्दी ईसा पूर्व वत्स महाजनपद की राजधानी कौशाम्बी में थी। पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना किसने की थी? तो उदयन ने पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की थी। मगध का प्रथम राजवंश कौन सा था? तो हर्यक वंश मगध का प्रथम राजवंश था।
बुद्ध द्वारा गौहत्या को बौद्ध मतावलंबी क्या कहते हैं? तो बुद्ध द्वारा गौहत्या को बौद्ध मतावलंबी जो है महा गौहत्या नहीं गृह त्याग को, माफ करिएगा, गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। सल्तनत काल में अश्वशाला के प्रधान को क्या कहा जाता था? तो सल्तनत काल में अश्वशाला के प्रधान को अमीर ए आखूर कहा जाता था। खालसा पंथ की स्थापना तथा एक धर्माचार्य पाहुल को किस सिख गुरु ने चलाया था? तो खालसा पंथ की स्थापना और पाहुल पर्व के प्रवर्तक गुरु गोविंद सिंह जी को माना जाता है। विशिष्टाद्वैत के प्रवर्तक कौन थे? तो रामानुजाचार्य विशिष्ट द्वैतवाद के प्रवर्तक प्रदर्शक थे, प्रवर्तक थे। खानवा का युद्ध कब हुआ था? तो 1527 में खानवा का युद्ध हुआ था। चोल वंश का संस्थापक कौन था? तो विजयपाल चोल वंश का संस्थापक था। आगरे का किला मोती मस्जिद किस मुगल शासक ने बनवाई थी? तो आगरे किले में मोती मस्जिद जो है शाहजहां ने बनवाई थी। पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेघ यज्ञ किए थे, यह जानकारी किस ग्रंथ से प्राप्त होती है? तो पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किए थे, यह जानकारी महाभाष्य से प्राप्त होती है। ऐतरेय ब्राह्मण किस वेद का है? तो ऐतरेय ब्राह्मण वेद ऋग्वेद का एक वेद है। हिस्टोरिका नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? तो हेरोडोटस हिस्टोरिका नामक ग्रंथ के लेखक हैं। उत्तर रामचरित के लेखक कौन है? तो भवभूति उत्तर रामचरित के लेखक हैं। महमूद के साथ भारत आए किस विद्वान ने भारतीय समाज पर किताबुल हिंद नामक पुस्तक लिखी? तो महमूद के साथ में भारत आए अलबरूनी ने भारतीय समाज पर किताबुल हिंद नामक पुस्तक लिखी। खरमेज खरमेर रजा ने किस भारतीय राजा से मित्रता की थी? तो खरमेर राजा ने राजेंद्र प्रथम से भारतीय राजा से मित्रता की थी। सल्तनत काल में हक ए शर्ब क्या कहलाता था? तो सल्तनत काल में हक ए शर्ब सिंचाई कर को कहा जाता था। नायब ए मामलिकात नामक पद का सृजन सल्तनत काल में किसके लिए किया गया था? तो नायब ए मामलिकात नामक पद का सृजन मुईज़ उद्दीन बहराम शाह ने किया था। मुगल काल के लोक निर्माण विभाग मतलब पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जो था उसको क्या कहते थे? तो मुगल काल में लोक निर्माण विभाग को पीडब्ल्यूडी को शोहरत ए आम कहा जाता था। बंगाल के किस नवाब ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से परावर्तित करके मुंगेर कर दी थी? तो बंगाल के नवाब मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से परिवर्तित करके मुंगेर कर दी थी। किस अभिलेख से पुष्टि हुई कि पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किया था? तो अयोध्या अभिलेख से ये पुष्टि होती है कि पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किया था। गिरनार में सुदर्शन झील का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो गिरनार में सुदर्शन झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। मेगस्थनीज की पुस्तक इंडिका के अनुसार मौर्य समाज में कितने वर्ग थे? तो मेगस्थनीज की पुस्तक इंडिका के अनुसार मौर्य समाज में सात वर्ग थे: दार्शनिक, कृषक, सैनिक, चरवाहे, शिल्पी, न्यायाधिकारी और पार्षद, ये सात वर्ग थे। कनिष्क की राजधानी कहाँ पर थी? तो पुरुषपुर या पेशावर कनिष्क की राजधानी थी।
नरसिंह वर्मन द्वितीय ने जिसकी उपाधि राजसिंह थी, कांची में किस मर्द, किस मंदिर का निर्माण कराया था? तो नरसिंह वर्मन द्वितीय, जिसे राजसिंह भी कहा जाता था, कांची में उसने कैलाश मंदिर का निर्माण कराया था। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने एलोरा के प्रसिद्ध कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो सासाराम में शेरशाह का मकबरा स्थित है। सातवाहन वंश का महानतम शासक कौन था? तो गौतमीपुत्र शातकर्णी सातवाहन वंश का महानतम शासक था। लोथल कहाँ पर स्थित है? तो लोथल गुजरात में स्थित है। प्रसिद्ध पारसी त्योहार नौरोज किस शासक ने प्रारंभ किया था? तो प्रसिद्ध पारसी त्योहार बलबन ने, नौरोज जो है बलबन ने प्रारंभ किया था। किस गवर्नर जनरल के काल में अंग्रेज उच्च, अंग्रेजी उच्च शिक्षा का माध्यम तथा सरकार कामकाज की भाषा के रूप में स्वीकार की गई? तो विलियम बेंटिंक के काल में अंग्रेजी जो है उच्च शिक्षा के माध्यम और सरकारी कामकाज में भाषा के रूप में स्वीकार हुई। दिल्ली के लाल किले के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो औरंगजेब ने दिल्ली के लाल किले के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण कराया था। सांची का स्तूप किस वंश के काल में बनवाया गया था? तो मौर्य वंश के काल में सांची का स्तूप बनाया गया था। किस राजवंश ने हत्या कर सत्ता हथियाई थी तथा अंत भी हत्या के द्वारा ही उसका हुआ? तो शुंग वंश के शासकों ने हत्या कर सत्ता जो है हथियाई थी और अंत भी उनका हत्या के द्वारा ही हुआ। हाथी गुम्फा अभिलेख में किसकी उपलब्धियों का विवरण है? तो हाथी गुम्फा अभिलेख में खारवेल की उपलब्धियों का वर्णन है। सिराजुद्दौला के साथ अंग्रेजों ने कौन सी संधि की थी? तो अलीनगर की संधि सिराजुद्दौला के साथ में अंग्रेजों ने की थी। नरेंद्र मंडल की स्थापना का सुझाव किसने दिया था? तो नरेंद्र मंडल की स्थापना को सुझाव चेम्सफोर्ड सुधारों में मिलता है। धन निकासी के सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था? तो दादा भाई नौरोजी धन निकासी के सिद्धांत के प्रतिपादक थे। सल्तनत काल में किले की सेना के खर्च के लिए निर्धारित भूमि को क्या कहा जाता था? तो सल्तनत काल में किले की सेना के खर्च के लिए निर्धारित भूमि को महफरूज कहा जाता था। सल्तनत कालीन प्रांत में सेना क्या कहलाती थी? तो सल्तनत कालीन प्रांत में सेना हशमे अतराफ कहलाती थी। ग्वालियर अभिलेख के अनुसार अरबों को सिंध से आगे बढ़ने से किसने रोका था? तो ग्वालियर अभिलेख के अनुसार अरबों को सिंध से आगे बढ़ने पर नागभट्ट ने रोका था। महाराजा रणजीत सिंह के साथ किसके विचार विमर्श के परिणाम स्वरूप अमृतसर शहर, अमृतसर की संधि हुई? तो महाराजा रणजीत सिंह के साथ में सर चार्ल्स मेटकॉफ के विचार विमर्श के दौरान जो है अमृतसर की संधि हुई थी। किस शासक ने शासनकाल में बहमनियों ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से स्थानांतरित कर बीदर बना दी थी? तो अहमद शाह के शासनकाल में बहमनियों ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से स्थानांतरित करके बीदर बना ली थी। सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी ने आक्रमण के समय वहां के शासक कौन था? तो सोमनाथ मंदिर पर जब महमूद गजनवी का आक्रमण हुआ था उस समय वहां का शासक भीम प्रथम था।
फुतुह उस सलातीन की रचना किसने तथा कब की थी? तो फुतुह उस सलादीन की रचना जो है ईसामी ने 1350 ईस्वी में की थी। सतकर्णी की मृत्यु के पश्चात उसके दो अल्पवयस्क पुत्रों वेदश्री और शक्तिश्री का संरक्षण किसने किया? तो नागनिका ने सतकर्णी की मृत्यु के पश्चात उसके दो अल्पवयस्क पुत्रों वेदश्री और शक्तिश्री का संरक्षण किया। हाल ने गाथा सप्तशती नामक ग्रंथ की रचना किस भाषा में की थी? तो हाल ने गाथा सप्तशती नामक ग्रंथ की रचना प्राकृत भाषा में की थी। कौन सा शासक प्रत्येक पांचवें वर्ष प्रयाग में धार्मिक सम्मेलन किया करता था? तो हर्षवर्धन ने प्रत्येक पांचवें वर्ष प्रयाग में धार्मिक सम्मेलन रखता था और हर्ष को ही कुंभ के मेले का प्रारंभिक वो कहा जाए तो कुंभ का मेला प्रारंभ किसने करवाया? तो हर्षवर्धन नहीं कराया, ये भी क्वेश्चन आता है। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित हैं? तो भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर जो है नागर शैली में मंदिर है, नागर शैली में बने हुए हैं। संगम युगीन ग्रंथ तोलकप्पियम किस विषय से संबंधित है? तो संगम युगीन ग्रंथ तोलकप्पियम जो है व्याकरण और काव्य से संबंधित ग्रंथ है। सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल स्थित है। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश राष्ट्र राष्ट्रीय चेतना लाने के लिए किसने किया था? तो महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश राष्ट्रीय चेतना लाने के लिए बाल गंगाधर तिलक ने किया था। सर्व कर किस पर लगाया जाता था? तो सिंचाई पर लगाया जाने वाला कर था सर्वकर। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो मक्खली गोशाल आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो दादा भाई रोजू रो, दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India नामक अपनी पुस्तक में अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। रॉलेट एक्ट भारत में कब लागू किया गया था? तो 1919 में रॉलेट एक्ट जो है भारत में लागू हुआ था। विक्रम संवत कब प्रारंभ हुआ था? तो अंठावन ईसा पूर्व में विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था। बनावली एक प्राचीन स्थल है जहां 1973 से 74 ईस्वी की खुदाई में सिंधु सभ्यता के अवशेष मिले हैं। यह स्थल भारत के किस राज्य में है? तो बनावली जो है हरियाणा में स्थित है। सिंधु सभ्यता में खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो कालीबंगा से सिंधु सभ्यता में खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य मिला है। महात्मा बुद्ध के समय कौशल देश में कौन से राजा राज्य करते थे? तो प्रसेनजीत महात्मा बुद्ध के समय कौशल देश में राज्य करते थे राजा। किस शासक ने वैशाली का परित्याग करके पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी बनाया? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर कर दीजिए। वीडियो को अपने ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा क्योंकि हिस्ट्री के क्वेश्चंस एक साथ इतने सा, सारे बहुत कम मिलते हैं। आपके लिए सारे हिस्ट्री के क्वेश्चंस एक साथ लाने में जो हमें मेहनत लगी है उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके आप हमारा हौसला अफजाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा जिससे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पार्ट आपको मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।